Hello friends, I am Arif. इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि Google Account ka password kaise change करें। अगर आपके Google Account का किसी को password पता चल जाता है तो वो आपका पर्सनल डेटा चोरी कर सकता है, इसलिए बहुत ज़रूरी होता है Google Account ka password change करना। तो चलिए बिना देरी करे जान लेते हैं कि Google Account ka password kaise change करें। Google Account ka password change करने के लिए आपको अपने फ़ोन में गूगल ऐप को ओपन करना है। गूगल ऐप को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर राइट साइड में अपने Google Account के आइकन पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये देख लेना है कि आपके फ़ोन में कितने Google Account साइन इन है। अगर आपके फ़ोन में एक से ज़्यादा Google Account साइन इन है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको किस Google Account ka password change करना है। सभी गूगल अकाउंट्स को देखने के लिए आपको इस आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे तीन Google Account साइन इन है मेरे डिवाइस में। तो इन Google Account में से मुझे एक सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसका मैं password change करना चाहता हूँ। तो मैं एक Google Account यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज your Google Account पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सिक्योरिटी का, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक password का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको अपने Google Account को वेरीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको अपने Google Account का यहाँ पर password एंटर करना है। जो इस वक्त है आपके Google Account ka password वो यहाँ पर एंटर कर कर आपको नेक्स्ट करना है। अगर आप password भूल गए हैं तो आप फॉरगेट password पर क्लिक कर कर अपना नया password यहाँ से भी बना सकते हैं। आप इस video को देख लेना, इस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए, मुझे password मेरा याद है, मैं password डालकर नेक्स्ट कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने password डालकर नेक्स्ट करा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू password बनाने के लिए आ चुका है। तो यहाँ पर अब मैं अपना न्यू password बना सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको password दो बार एंटर करना पड़ेगा, एक जैसा password ही आपको एंटर करना है दोनों बार। password आपको कम से कम एट कैरेक्टर का बनाना है, इससे कम का मत बनाना, एट कैरेक्टर से आप ज़्यादा का बना सकते हैं। password आपको स्ट्रॉन्ग बनाना है और इस तरीके से आप बना सकते हैं, यही मत बनाना लेकिन इसी तरीके से बना लेना अपना password. password में आपको अल्फा न्यूमेरिक और स्पेशल कैरेक्टर को यूज करना है। तो मैंने यहाँ पर password को टाइप कर दिया है। इसके बाद चेंज password पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो password है वो चेंज हो चुका है। जो भी आपने password बनाया है इसे आप नोट कर कर रख लेना, इस password की आपको कभी भी जरूरत पड़ सकती है। तो इस तरीके से आप अपने Google Account ka password change कर सकते हैं। I hope आपको video जरूर पसंद आई होगी। video पसंद आई हो तो लाइक कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। तो इस video में बस इतना ही, मिलती है नेक्स्ट video में। Thanks for watching.